हेलो इस्ट्वेंट्स फाउंडेशन केमेस्ट्री ओनलाइन क्लासेज में आपका मॉस्ट विलकम है मैं हो गालिप सर तो आज का लेक्चेर हम लुगों का हेंडरी लोग हं अब अब देकलि कि इस्में हम लोग सउखेंगे हेंड़ी लग क्या होता है और कुछिंफटेंट टोल मं हम लोग स्केंगे जैसे भेपर प्रेश क्या है इसके रश्क डितना भी हम्ले है तो हैस में पानी है तनिशित है वो ईति है भाप में बदलेगा इसका उगा पुरेशन होगा व मतलब आप समझते हैं इस हो लोग हिंदी में बोलते हैं वास्पन अब इसका मतलब समझे इवो पर Sum का मतलब हो गया जब लिकइड भाप में बदलने लगेगा वास्प में बदलने लगे तो शचया अब लोग भूनकों का बोलते हैं फिर कंपररेशन का समक्थ को ग्या यहां लेकड़ात है यहां अला अइन गैस में या भेपर में में बदलना है किलिया तब लिक्विड गैस में बदलेगा तो उस पर क्रिया कि हम लोग क्या बोलते इभू पुरेशन या उसी को एक और नाम बोलते बेपराईएशन दोनों सेम चीज़े अब यहां से देखिए अगर खूला रहाएगा तो यह लिक्विड जो है भाप में बदलके निकल जागा लेकिन अब हम लोग क्या करते हैं इसको फॉलोस कर देदेश वाउच कि अब इसको बांद करदेए इसको स्ब्लोस क sempre अब आप ध्यान से देखिए जैसे इसको बंद कर देंगे तो पानी किसमें बदलेगा भाई भाप में बदलते जाएगा एक ऐसा समय आएगा जो भाप उपर जा रहा है उपर बर्तन के उपर वाले जो लेयर है परत है उसे जैसे ही टॉच होगा वह भाप फिर पानी में बद में भाप जाएगा और भाप किसमें बदलने पानी में पर वह पांशिकैंगा फिर वह बदल लेगा भाप में तो एक ऐसा समय आएगा जिसमें जितना लिकवीड व ही और किस में बदलेगा लिक्विड में और उस स्टेज को हम लोग का बोलेंगे इकलुब्रियम जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं साम अवस्था ध्याना कहेंगे इकलुब्रियम पर एक ऐसा स्टेज है एक ऐसा समय है जिस पर जितना लिक्विड भेपर में बदलना है उतना भ भेपर प्रेसर् क्या होता है खुब ध्यांद भेपर प्रेसर चलिए अब ये भेपर है यह सब क्या है भाई भेपर रही सर्ट बन wären वास्प करेंग आ कि पार करीयर हो Fr अब यह भेपर हो गया अब यह भेपर जो है कि लिक्विड के सता पर एक दाब लगाएगा एक प्रेसर क्रियेट करेगा किस पर लिक्विड के सर्फेस पर सर्फेस अब लिक्विड इसी को हिंदी में बोलेंगे अब ध्यान दिजिए भेपर के दुबारा लिक्विड के सता पर जो दाब लगाया जा रहा है जो प्रेसर लगाया जा रहा है उसी को हम लोग बोलेंगे भेपर प्रेसर भेपर मतलब वास्ट और प्रेसर मतलब दाब जो भेपर का जो दाब है प्रेसर है किस पर लिक्विड क सता पर या सॉलूसन के सता पर उसी को हम लोग बोलेंगे वेपर प्रेसर किलियर अब इसी को हम डिफनेशन लिख देते हैं लेकिन वह जो भाप होना चाहिए वह किस कंडिशन पर होना चाहिए एकलूब्रियम ध्यानक ना है क्योंकि एक बंद बर्तान में क्लोज भेशन में पानी को जैसे रखेगा वैसे तो भाप निकलने लगेगा बेपर निकलने लगेगा लेकिन उस समय बर प्रेसर नहीं बदलना है उतना ही बेपर लिक्विड में बदलना उस समय पर हम लोग बात करेंगे बेपर प्रेसर ध्यान केंगे तो लिखते हैं अधिक लिए कि दप्रेशर एक्जाटेड बाई बाई दबेपर या इसी को गैस बोल सकते हैं कि अंधा सार्फेस ऑफ लिक्विड यह आप सॉलूशन बोल सकते हैं इच कोल्ड ऐज भेपर प्रेसर फिर आपको एक बार और हम समझाते हैं अब बहुत-बहुत इंपुरेड़ बार बार युज होगा अभी हिंदी समझें इकलिब्रियम का हिंदी क्या होता है साम अवस्थ सम अवस्था पर किसी वास्प या गैस के द्वारा द्रोग के सता पर लगाए गया दाब को आप कि वास्प दाब कहते हैं है कि चलिए हो गया अब फिर से एक बार और समाझ लेंगे है कि सिंपल मतलब समय भेपर प्रेसर प्रेशर मतलब दाब अब यह उसको हिंदी में बोली हो वास्प तो भेपर द्वारा लगाए गया प्रेसर किस पर लिक्विड के सर्फेस पर लिक्विड के सता पर उसी को हम लोग बोलते हैं भेपर प्रेसर एकदम सिंपल भेपर के द्वारा या भेपर को गैस भी तो बोल सकते हैं भेपर के द्वारा या गैस के द्वारा लिक्विड के सता पर लिक्विड के स देख रहा हैं यह बाफ लिखवीड के सब्हुन पर लिक विट के सता पर कितना दाब लगा रहा है उसी दाब को हम लोगा बोलते हैं भे पर प्रेशर इस दाफ को क्या बोलेंगे भेपर प्रेसर तो आपको डिफनेशन याद अखना है और इसका कॉंसेप्ट भी ध्यान लगना क्यों बार-बार यूज होगा तो इकलिब्रियम पे भेपर या गैस के द्वारा लिक्विड के सता पर लिक्विड के सर्फेस पे जो दाब लगाए गया जो प्रेसर लगाए ग लेकिन ध्यान अखना है वो प्रेसर कब लगना चाहिए एकलिब्रियम पे अब इसको कोपी कीजिए फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं अब एक और टम देखिए एक और चीज यूज होगा पार्शियल भेपर प्रेसर इस अब दिमाग खराब कर दता है इसलिए पहले ही आप सीख लीजिए यह सब क्या क्या है पार्शियल भेपर प्रेसर या इसको आप ऐसे भी बोल सकते हैं सिंपल पार्शियल प्रेसर भी बोल सकते हैं अब इसको लिख देते हैं फिर आपको समझाते हैं कि दा इंडिवीजिवाल कि प्रेसर ओफ इच गैस कि इन ए मिक्षर या हम लोग सॉलूशन पर रहे हैं तो सॉलूशन इस कोड़ कि इस पार्शियल भेपर प्रेसर चलिए इसका हिंदी लिख देता हैं फिर आपको समझाते हैं तो पार्शियल प्रेसर को बोलते हैं आंशिक वास्प कि दाब या इसी को आप बोल सकते हैं सिंपल आंशिक दाब चलिए इसका मतलब समझें किसी मिसरन या विलियन में पर्तेग गैस दुबारां लगाया गया अपना दाब को उसका आंसिक दाब कहते हैं हाँ अब डिफरेंस समझो भेपर प्रेशर क्या होता है अब पार्टियल भेपर प्रेशर क्या होता है दोनों एक ही होता है लेकिन अलग-अलग सिच्वेशन में नाम बदल दिया गया है इधर रखो अगर एक लिक्विट रहेगा याद रखना है एक लिकविड वन लिक्विड एक लिक्विड है एक दरौ अगर रहेगा खुब ध्यांद समझना है रट अन्पना नहीं है समाजना है है और एक तुले रहा है मिक्षर या सोलूसन ले रहा है और सोलूसन में एक से अधीक द्रव होगा कि एक से अधीक मानलो ऑधीक द्रव चलू इसको नाम देदेते हैं ए इसको नाम देदेते हैं ए अब भी भी है इसमें चलू अब इसमें जो है भाई मालो लिक्विड ए है पानी होगा मालो कुछ भी होगा है और इसमें कहा about गोले दो लीक्वीड घे हो लीखुवीड ये परवश्याश्य लेक्वीड बोल है अब आप इसका जो भाब बना इसको बंद कर दे झांध कि इसका जो भाब aman थ्यूश्य श्यूंच कि तो भाप कितना लिक्विट का बनेगा एक लिक्विट का बनेगा और यहां पर कोग लिक्विट है एक भी है और एक भी भी है तो कितना लिक्विट का भाप बनेगा दो लिक्विट का भाप हो गया और यह बी लिक्विट का भाप हो गया तो यह बेपर किसका है कि आका यह थेमिपर और यह अपेपर है किसकाव सिपने मुज़िता का और यह थेखल समस्तौक ड़िए अगर रहेगा लिकुट अकेरा है तो इसके दोबारा जो प्रेसर लगाई गया लिक्वीड के सता पर उसको भोलेंगे सिम् DF बोलेंगे भेपर प्रेशन को बोलेंगे में पार प्रेशर क्योंगा केला लेकिन जब एक सॉलूसन में बहुत सारे लिक्विड हो तो उसका जो अपना अपना भेपर प्रेशर आया अब इसका भी प्रेशर है इसका भी पर प्रेशर है अब यह किसका भेपर है भाई एक और यह किसका भेपर है बीका इसके द्वारा भी प्रेशर लगाया गया होगा इसको बोलेंगे भेपर प्रेसर लिखते हैं अब प्रेसर और यह अब एक अब प्रीक नहीं बोलेंगे अब इसने नए आट कर पार्शियल पार्शियल मत उसका भाग पार्शियल भेपर प्रेशर अब और इसको बोलेंगे पार्शियल भेपर प्रेशर अब इसके आप ध्यान रखेंगे हाँ फिर समाई लीजे अगर कोई लिक्वीड एया भी कोई लिकवड अकेलर है तो उसका जो भेपर का प्रेशर होगा उसको बहुते वgementने मेर फेपर प्रेशर लेकिन अगर कोई सलूशन में दो लिकविड हा या दो सद्विक लिकविड आए तो उसका जो भेपर प्रेशर है ना उसका भाटा इस उन emphasized that-al olhar उ बोलेंगे दोनों सेमी होता है लेगिन लिकोई रहेगा तो बोलेंगे भेवर प्रेसर जब लिकोईड में रहीग तो दूसमें ईसमें हम लोग का बोलेंगे भी पर प्रेसर प्रे में एक चीज़ करेंगे घया अजित के colorokay अब फूक्वीड का प्वेपर प्रेशाँ सप्नेंट करेंगे लीकवीड का नोर। अगर अलीदेगी अुझेटDEx a ओस व्लूसल नोघा सो लूसन में जो लिकूटी है इसका जो व्लूसल रोगा आ अट डिनूसल और यह पार प्रेसर समय पारश निरूट पी ऑदे प्रेशर का भी उज़ करेगा कब बोलना जब लिक्विड अकेला रहेगा अब पार्शियल प्रेशर कभी उज़ करेगा रहे बोलना जब सॉलूशन में दो या दो से अधिक लिक्विड रहेगा तब और वेपर प्रेशर को किसे टीनोट करेगा पी नौट से अब एक और टर्म यूज़ होगा बहुत ज्यादा जिसको में बोलेंगे भोले टाइल एंड नॉन भोले टाइल सब्टान्स बहुत ही असान है लेकिन इसको समझना जरूरी है हिंदी में बोलेंगे उरंसिल उरने वाला तथा और उरंसिल पदार्थ इसका मतब समझें हां है है कि एक ओगया व गौले टाइल और एक हो गया लहन भोलेटों नो भोलीटाइल खुर्नांटी सब्रय एस सब्टांस को वीच है रिडाइली चेंजेज इन्टू बेपर और इसको बोलेंगे इस सब्टांस वीच डू नोट रिडली चेंजेज इन्टू बेपर हिंदी लिग दाता है फिर समझाते है आएसे पदार्थ जो आसानी से वास्प में बदल जाएं इसको बोलेंगे आएसे पदार्थ जो आसानी से वास्प में नहीं बदलें बना प्रस्प हाँ आप इसका मतलण समझी है ऐसे पदार्थ ऐसे सब्टांस जो आसानी से फेपर में बदल जाएं उसको भोलेंगे भोलेटअछ बस्दार्ट अब असानी से कोन भाई बदलेगा सोलट थोरे में बदलेगा कौन बदलेगा लिक्विड बदलेगा लिकूइड जो भी लिक्विड दे दे वाटर ऑक बेंजीन कार्बन टेट्रा कोलोडाइड जो भी लिक्विड अवास्था में होगा वह उरंसील होगा वह भाप में बदलेगा लेकिन जो सॉलिड में होगा वह भाप में नहीं बदलेगा व्यारिनि जाएसे आप जानते होंगे सुगर घुलुकोज है एने सील एतीस तो सिंपल याद रखेंगे लिक divert में जो आएगा और अनिसीयल होगा वह बतलेगा लेकिन जो ठोच सवास्ताम होगा जो सॉलिड होगा जैसे सुगर् घुलुकोज है सब यह सब भाप में नहीं बदलेगा यह और उरंसी लोगा इसका भाप नहीं बनता है चीनी का भाप फिर बनेगा नहीं बनेगा लेकिन बहुत टेंपरेचर हाई करना पड़ेगा तो आसानी से नहीं बदलेगा तो ऐसे पदार्थ जो आसानी से भाप में बदल जाए उसको बोलेंगे बोलेटाइल सब्टांस ऐसे पदार्ट जो आसानी से भाप में वास्प में नहीं बदले उसको मुझा बोलेंगे नॉन बोलेटाइल सब्टांस इसका ध्यान रखेंगे कि अब हम लोग समझते हैं हें लोग क्या होता है कि दो कि पार्टियल प्रेशर आफ दा गाइस एभाब दा सॉलूशन इज डिरेक्टली प्रोपोर्शनल तु दा मोल फ्रेक्शन आफ दा गाइस दा सॉलूशन एक और डिफनेशन है इसका उसको भी लिख देते हैं दा सॉलूबिलिटी आफ ए गाइस इन दा लिक्विट इस डिरेक्टली प्रोपोर्शनल तू दा प्रोपोर्शनल तू दा पार्शियल प्रेशर आफ दा गैस एभाब दा सॉलूशन अब इसके हिंदी लिख देता है फिर आपको समझाते हैं तो हैंनिलों का दो डिफनेशन होता है एक होता है पार्शियल प्रेशर के टर्म में एक होता है मोल फ्रेक्शन के टर्म में और एक होता है सॉलूबिलिटी के टर्म में तो दोनों को ध्यान दो समझते हैं पहले फॉस्ट वाला समझते हैं तो एक हम लोग क्या करते हैं सॉलूशन बनाते हैं किसका गैस और लिक्विड क्या तो यह हो गया लिक्विड और इसमें गैस जो है डिजॉल्व है और कुछ गैस उपर है और कुछ गैस नीची है ध्यान चेंगे कुछ गुला हुआ होगा और कुछ गैस उसको उपर होगा अब यहां पर हेन्री लोग बोलता है तो पार्शल प्रेसर ऑफ दगैस एभव दा सॉलूशन सॉलूशन के उपर यह तो सॉलूशन हो गया गैस पलस लिक्विड बनेगा तो क्या बन गया यह सोलूशन हो गया जूटा है अब बोलता है सोलूशन ऊपर जो गैस है उसका पार्शल प्रेसर करे加श तो पार्श और फ्रेसर o उपर वाला गैस तो एभग दे सलू संपर क्थ ध्यान से समझेगे था ईसका परसी Ale इसदेट्येक्ली प्र्पोश्चनल टुड़ा मोल फ्रेक्शन ऑप दा गैस इन के इस एऩ में जो गास गयस के वह डिरेक्टली प्रोपोश्णल होगा मोल फ्रेक्षन के कौन वाला तो मोल फ्रेक्षन कि गया है वो गैस कोन वाला इन। शौलूशन ध्यान दिजह है हैं कि या या काता है solution के उपर वाला जो gas है उसका partial pressure, solution में जो gas है उसके mole fraction के directly proportional है, समाझ में आया है, और directly proportional को हिंदी में हम लोग बोलते हैं, समानुपाती है, क्या है समानुपाती, तो फिर से बता देते हैं, विलियन के उपर जो gas है, उसका partial pressure, उसका आंसिक डाप, विलियन में जो gas है, उसके mole fraction के directly proportional है, समानुपाती है, क्लियर हो गया, किसका partial pressure लेना है, जो gas solution के उपर है, तो solution के उपर जो gas है, उसका जो partial pressure होगा, जो gas solution में होगा, उसके mole fraction के directly proportional होगा, यहाँ पर हम लिख चुके है, हिंदी में लिख लिख लिजएगा, gas का आंसिक डाप, नीचे लिखेगा, विलियन के उपर वाला gas, directly proportional होगा, समानुपाती होगा, gas के mole अंस के, कौन वाला gas, जो solution में होगा, तो यह होगा फर्स्ट वाला, अब सेकेंड वाला देखिए क्या करता है, यह वाला हेंडिक अनियम करता है, किसी gas का जो solubility है, solubility of the gas, gas का जो solubility है, कौन वाला gas, तो देखिए लिखा है, तो solubility of the gas, in a liquid, liquid में जो gas है, तो solubility of the gas, किसमें, in liquid, is directly proportional, to the partial pressure of the gas, partial pressure of the gas, कौन वाला gas, जो solution के उपर वाला है, तो हेंडिक का second तरीके सा भी बोल सकते हैं, विलियन में जो gas है, उसका जो solubility है, वो, विलियन के उपर जो gas है, उसके partial pressure के क्या है, डैकली proportion, तो ध्यान लखेंगे, गैस का जो solubility होगा, solution में, वो, solution के उपर जो gas है, उसके partial pressure के, directly proportional होगा, अब इसको आप कोपी कीजिए, दोनों को मिला के एक फर्मूला हम बनाते हैं, अब दोनों का अगर मिलाते हैं, तो क्या होगा भाई, solubility जो होगा, directly proportional होगा, किसके, partial pressure के, और partial pressure जो होगा, directly proportional होगा, किसके, mole fraction के, तो हैं, तो हैं, तो हैं, तो हैं, दो तरीके से बोल सकते हैं, गैस का जो solubility है, जो उपर वाला gas है, उसके partial pressure के डाक्ली प्रोपोशनल है, यह आप बोल सकते हैं, विलियन के उपर वाला जो gas है, उसका partial pressure, solution में जो gas है, उसके mole fraction के डाक्ली प्रोपोशनल है, यह तीनु तरीके से लिख सकते हैं, solubility of gas, gas का solubility कौन वाला, solution वाला, in solution, partial pressure of the gas, कौन वाला gas, above the solution, solution के उपर वाला, और mole fraction, किस gas का mole fraction लिखना है, जो solution में, बस, इसी point को आपको ध्यान रखना है, तो आपसे definition पूछेगा, और समझने के लिए इतना हम बता हैं, अब यहां से formula निकालते हैं, इसको, इसको 3 मानेजी इसको 1, तो 2 और 3 से एक formula बनेगा, 2 और 3 के यूज करते हैं, तो partial pressure जो होगा guys को, उसको denote करेंगे P से, directly proportional होगा, और mole fraction को आपको denote करेंगे किसे, X से, अब यहां पे proportionality हटेगा, समानुपाती हटाते तो बराबर आता हैं, तो यहां पे constant आगा, KH into X, अब KH को में बोलेंगे, Henry constant, ध्यान केंग, क्या बोलेंगे, Henry constant, और X जो होगा, उसको में बोलेंगे, mole fraction, mole fraction, of the gas, gas का mole fraction हो गया, तो partial pressure, formula का हो जागा, Henry constant, गुना, mole fraction, of the gas, mole fraction, of the gas, यह gas कौन वाला, जो solution में है, और यह gas कौन वाला, जो A भग है, तो इस तरह इसी formula को हम लोग लांग्वेज में लिख सकते हैं, P मतब, solution के उपर जो, तो गया सब इसका partial pressure, बराबर होगा, Henry constant मतब, KH को में लोग का बोलते हैं, Henry constant, और गुना mole fraction, यह formula आ गया, इसी को आप लिख सकते हैं, इसी को काई बोलते हैं, और काई मतलब आप समझते हैं, काई मतलब क्या होता है, mole fraction, अब यहां पर ध्यान रखेंगे एक चीज, अगर आप ताप को temperature को बढ़ाते हैं, तो KH का जो value है, वो बढ़ेगा, ताप को बढ़ाएगा, तो Henry constant जो है, वो का होगा बढ़ेगा, और solubility जो है, gas का liquid में, solubility of gas, किस में? liquid में वो का होगा घटेगा, ध्यान रखेंगे, temperature बढ़ाएगे, Henry constant का value बढ़ेगा, और gas में, और liquid में जो gas का solubility है, वो क्या होगा? कम हो जागा, इसका हम लोग ध्यान रखेंगे, चलिए, हो गया, अब cage के बारे में एक चीज और ध्यान रखेंगा, cage जो है, वो ऐसा constant है, जो gas में निर्भर करेगा, किस में निर्भर करेगा? Gas, यह जैसे पाई का value होता है, 3.14 कहीं पर भी जाओ, math में, physics में कई पी use करेगा 3.4, लेकिन यह जो cage है, वो universal constant नहीं है, यह gas पर निर्भर करेगा, तो henry constant, कामान, भीन, भीन गैस के लिए, अलग अलग होगा है, अलग होगा है, ध्यान नकेंगा, तो अप्जेक्टिम में अगर दे दे, आपको अगले lecture में कराएंगे, अगर किसी gas का जादे है, तो इसका solubility होगा क्या होगा, कम होगा इसका ध्यान नकेंगे, temperature बढ़ाएंगे, cage का value बढ़ेगा, लेकिन gas का solubility है liquid में वो क्या होगा, घटेगा, अब इसको copy कीजिए, लास्ट चीज आपको बताते हैं, चलिए, हेन्री लाव हम लोग समाज गया है, अब हेन्री लाव का application देखते हैं, हेन्री लाव का अनुपरियोग कैसे करते हैं, तो हम लोग जो soft drink पीते हैं, cold drink जो पीते हैं हम लोग, या soda water जो होता है, gogo cola Pepsi यह जो company होता है, उसमें CO2 dissolve होता है, और CO2 को और अधिक dissolve होने के लिए, उसको हम लोग high pressure पे seal करते हैं, वो bottle में जब pack करते हैं CO2 को, तो उसके लिए pressure को अधिक रखते हैं, क्योंकि pressure अधिक रहेगा, तो उस soft drink में, जो CO2 होगा वो जाधे dissolve होगा, और आप देखे होंगे, जब हम cold drink को लाते हैं, और उसको फिरेज में नहीं रखते हैं, बाहर छोड़ देते हैं, तो कुछ देर बाद उसका टेस्ट ही खतम हो जाता है, क्योंकि उसमें से CO2 जो गय से वो निकल जाता है, इसलिए उसको temperature और pressure मेंटेन रखेंगे, तब भी CO2 डिजल्ब होगा, और CO2 जब डिजल्ब होगा तो टेस्ट आचा मिलेगा, निकल जागा तो फिर आपको टेस्ट नहीं मिलेगा, चिनी पानी यही सा लगता है, अगर CO2 निकल जाता है तो, दूसरा आप देखे होंगे कोई भी कलाइमबर जो पहार पर चहड़ता है, पहार पर चहड़ते हैं जो भी लोग, वो एक सिलेंडर टैंक ले जाते हैं, क्योंकि जितना उचाई पे आप जाएगा, ज्यादा उचाई पे अगर आप जाते हैं, तो वहाँ पे प्रेसर जो होता है कम हो जाता है, प्रेसर की कम होने के कारण, ऑक्सिजन जो बलड में घूला रहता है, उसमें कम ही आजाता है, आप कम ऑक्सिजन बलड में घूलेगा, और ऑक्सिजन जैसे भलड में कम घूलेगा, तो होगा क्या उस समय आपका बॉड़ी का फंक्शन घरबर होने लगेगा, आपका दिमाग सही से काम नहीं करेगा, आपको सांस लेने में दिकत होगा और कि नाक से यरा बड़ी का और पार्ट से बिलीडिंग होने लगेगा बलट निकलने लगता है उस बीमारी को हम लोग बोलते हैं एनौग्जिया का मत्भत होता हैं कम जोरी और सोचने में पर्थिनाई होना उस बीमारी कीजिए आज का लेक्चर हो गया फिर हम लोग अगले लेक्चर में मिलेंगे अगले लेक्चर में हम लोग रॉल्स लॉप परेंगे तो भेपर प्रेसर का ध्यानक ना पार्चिल भेपर प्रेसर का आपको ध्यानक ना तो बेस्ट अपलाप फिर मिलते हम लोग अगले लेक्च